नमस्कार आप सब के स्वागत है zero knowledge मैं इस चैनल में आप दुनिया के जानोरों के बारे में दुनिया के रहोशित के बारे में और दुनिया की अनिक घटनाओं के बारे में जान पाइंगे ये चैनल आपको प्रकूरतिक से जोड़ने की कौसिस करेगा और आपको दुनिया को समझने की जानने की जिग्या सको दूर करेगा आज का वीडियो दुनिया की पांच होसियो कुत्यों के उपर है लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले में चाहूंगी कि आप मेरे चनल को सब्सक्राइब करे और अगले वीडियो के लिए बेल आइकोन को दबाए और वीडियो पुरे अंत्रक जरूर देखे अगर आपको कुत्यों पालना पुसंद है तो चलो सुरू करते हैं वेशे तो आप सभी जानते होंगे कि इंसानों का सबसे वफादार और लोग प्रिये जानवर है एक कुत्ता आपको जानके हिरानी होगी कि कुत्यों की 349 प्रजातियां है कई लोग कुत्यों को जानवर नहीं पर अपना घर का सदस्य मानते हैं कुत्यों बहुत ही होस्यार होते हैं दुनिया में कई सारे होस्या कुत्यों की प्रजातियां हैं इस वीडियो में आप चानोगी कि दुनिया में टोप 5 होस्या कुत्यों के बारे में जो आपका सथ किसी भी मुसीबत में नहीं छोड़ेंगे तो आईए, शुरू करते हैं डॉबर्मेन नमबर फाई में आते हैं डॉबर्मेन डोग ये कुत्तों को डॉबर्मेन पिंचर भी बोलते हैं ये कुत्ते जर्मनी में पाए जाते हैं इनका बज़न 32 से लेकर 45 किलोग्राम तक का होता है इनकी हाइट 25 से लेकर 28 इंच तक की होती है और ये 9 से लेकर 12 साल तक जिन्दा रह सकते हैं डॉबर्मेन बहुत होसियार, वफादर और फूर्तिले होते हैं ये आपका कोई भी काम कर सकते हैं कहते हैं दूसरे विश्व यूद में यूनाइटेड स्टेट्स मरिन कॉर्पोरेशन ने इन्हें ट्रैन करके एक वोर डोग के तरीके से इस्तमाल किया था ये कुत्य पॉलिस रैसिक्यू में भी काम आते हैं अगर आपको डॉबर्मेन डोग पालना हो तो ये कुत्य इंडिया में 6,000 रुपे से 15,000 तक में मिल जाएंगे आपको गॉल्डेन रेट्रिवर डोग दोस्त नमबर चार पर आता हैं गॉल्डेन रेट्रिवर डोग ये प्रज़ती स्कॉटलेंग में 19 सदी से पाई जा रही है ये हाँ, रंग में सुने रहे होते हैं इनका बजन 25 से लेकर 34 किलो ग्राम होता है इनकी हाइट 20 से लेकर 24 इंज तक की होती हैं और ये 10 से लेकर 12 वर्सों तक जिन्दा रह सकते हैं ये कुत्य बहुत होसीर और बड़े सांथ होते हैं ये कुट्टे ज्यादा तर अंधों को रास्ता दिखाने में काम आते हैं गॉल्डन रेट्रेवर बच्चों के साथ बड़े खुशी से और बड़े सांसे रहते हैं अगर दोस्तो अपने अक्से कुमार की फिर्म एंटरेटेंडमेंट मुवी देखी होगी तो उसमें कुट्टा एंटरेटेंडमेंट में था वो गॉल्डन रेट्रेवर ही था तो आपने जानी लिया होगा कि कुट्टा कितना होस्यार हैं ये कुट्टे तेरने में भी माहिर होते हैं अगर इंडिया में आपको इसे पालना है तो आपको ये 15,000 से 45,000 के बीच में मिल जाएंगे जर्मन से फड़ दोस्तो नमबर 3 पर आता है जर्मन से फड़ जैसे इनका नाम है वेसे इसका देश है ये प्रजाती जर्मनी में पाई जाती है इनका वज़न 25 से लेकर 40 किलोग्राम होता है और इनकी हाइट 20 से लेकर 26 इंच तक की होती है ये 9 से लेकर 13 वस तक जिन्दा रह सकते हैं ये कुत्ते बहुत ताकतवर फूर्तिले के साथ साथ काफी होसियार भी है इनकी ताकतवर फूर्तिलेपन को देख क्या कई देशों की पुलिस ने इसे अपने एजन्सी में भरती कराते हैं ये प्रजाती होसियार होने के साथ सक खतरनाग भी है दुनिया के सबसे खतरनाग कुत्तों में भी ये तिसरे नुमबर पर आता है कहते हैं जब दूसरा विश्वयूद हुआ था कई देशों ने जबमन सेफ़र को अपने सेना में भरती किया था इनका टेलेंट को देख कर अगर आप इसे इंडिया में पालना चाहते हैं तो आपको 6,000 सेलिक की बिच में मिल जाएंगे पुडल दोस्तों नमबर दो पर आता हैं पुडल डोग इसे पुडल हुण्ट नाम से भी जाना जाता है ये डोग की प्रजाती की अंदर तीन और प्रजाती की कुट्यों होते हैं एक है स्टांडर पुडल दूसरा है मिनियेचर पुडल और तीसरा है टोई पुडल ये पुडल कुट्टे अब फ्रांस और जर्मनी में पाए जाते हैं इनका बजन 6.5 से लेकर 19 किलोग्राम तक का होता है इनके हाइट 10 से 15 इंस तक क्यों होती है और ये 12 से 15 वर्सों तक जिन्दा रहते हैं ये कुट्टे बहुत होस्यार और फूर्तिले होते हैं ये अपनी करले बालों की वज़े से जाने जाते हैं पुडल नाम जर्मनी ने रखा क्योंकि जर्मनी में इसका मतलब होता है जो पानी में तेरता है क्योंकि यहाँ कुट्टे पानी में आराम से तेर सकता है इंडिया में ये कुट्टे मिलना मुश्किल है लेकिन आप इसे आंतर रश्टिव मार्केट से 300 से लेकर 1200 डोलर में खरी सकते हो बॉडर कुली तो सबसे होस्यार और इस वीडियो का नमबर वन कुत्ती की प्रजाती है बॉडर कुली इसे लोग स्कॉटी सिपडॉग भी बोलते हैं ये कुत्ती इंगलेंड स्कॉटलेंग की बॉडर पर पाई जाते हैं इनका रंग काला और सफेद होता हैं इनका बजन 14 से लेकर 20 किलोग्राम होता है इनकी हाइट 19 से लेकर 22 इंच तक की होती है ये 10 से लेकर 17 वर्षों तक जिन्दा रह सकता है ये कुत्ते पूरी दुनिया में सबसे होसियर होते हैं होसियर के साथ साथ काफ़ी फूर्तिले भी होते हैं बॉर्डर कुली एक Northumberland की जगब में पाई गए थे जो England-Scotland बॉर्डर की बीच में हैं और इसलिए इनका नाम है बॉर्डर कुली पड़ा क्योंकि दो बॉर्डर की बीच में पाई जाते हैं इंडिया में अगर आप खरिदना चाहें तो आप इसे दस से लेकर 15,000 तक में खरिश सकते हो तो दोस्तो आज के वीडियो इतना ही था आपको हमारा वीडियो केसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करके सब्सक्राब जरूर करना और कमेंट सेक्षन में आप हमें हमार वीडियो को फिल्बेक दे सकते हो थेंक यू